हाँ वह तीन आखो अलग होने जिसकी बात सब मानते हैं वह शिव शंकर बोले बंडारी वह हमारा ये बेठा है जदाल अबे साले तभी मेरे माप करना हो गुस्से में दो दो निकल जाता हूँ दो आखो थो आखो से तो गुना हो सकते हैं असलाम आलेकों मेहुं आमीर अलीज आज हम आपके लिए एक नए टॉपिक लेके आएं और हमारा जुछ सवाल है वो लोगों से ये होगा कि वो तीन आखो वाला कौन है जिसकी बात सब मानते हैं तो हम लोगों से इसका जवाब मानुम करते हैं कि लोग इसका जवाब क्या देते हैं तो चलते हैं लोगों से जवाब मानुम करते हैं तीन आखो वाला वो कौन है जिसकी बाद हर को ही मानता है। मैं तो पैदा ही अभी हुआ हूँ। मता हराम ही हूँ। हाँ वह वह तीन आखो वाला कौन है जिसकी बाद सब मानते है। वह शिव शंकर है। बोले बंडारी वह हमारा है। यह बेठा है। कि इसकी बात सब मानते हैं इन आख वाला हमें पता नहीं है जदाल है जदाल अबे साले तभी मेरा माप करना हो गुष्से में दो दो निकल जाता हूं जदाल एक जनुवर है जो अभी तगे बंद हुआ है एक जबल में लेकिन अब उसके आसहर जो है न थोड़ा करीब है यहाय है वो तीन आखोु वाला कोने जिसकी बात सब मानते हैं आ मेरे को नए पता आप बताएं वो तीन आखो वाला कोने इसकी बात सब मानते नहीं ठीक जदो जबभी एक दो गुना हो सकते हैं वा दिदी उ lijस्या ती है तिस्री आंक के तो लो नॉर्मली वो खुदा नहीं देख रहा मजब अला नहीं देख रहे वो कर लेते शितान तो तिस्री आंक तो उसी क्यों इना पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ आईयव आईयस बनो और देश को समान वो तीन आखो वाला कोने जिसकी बात हर कोई म कंफर्म जन्नती है कंफर्म जन्नती है वो तीन आखो वाला कोने जिसकी बात सब मानते हैं तीन आखो वाला कोन हो सकता है याद नहीं है याद नहीं है बस हवा निकल गई वो कोने तीन आखो वाला जिसकी बात सब मानते हैं जो कोई नमाज की दावत देता है हम नमाज पढ सबस्क्राइब आप बताईए कि वह ती नंगवाला कोन इसकी बाद सब मानते हैं इंसान वो तीन आखोला कोन इसको देखके सब रुख जाते हैं ऐसा तो कुछ है ने तीन आखोला हो ऐसे कुछ चीज मैंने ने देखिए अपनी जिन्दगीन इसका जवाब मैं आपको बता द सवाल था कि वो तीन आखो वाला कोन है जिसकी बात सब मानते हैं और आपने लोगों के जवाब भी सुनें तो असल जवाब में आपको इसका बताता चलू कि वो तीन आखो वाला ट्रैफिक सिंगनल है जिसकी बाद सब मानते हैं इसी के साथ मुझे इजाज़ा दीजी अल्ला आफिस